आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
तो दोस्तों, हमें सवाल दिया है कि एक आयताकार लूप है जिसकी भुजाएँ 25 सेंटीमीटर व 10 सेंटीमीटर हैं। इनमें 1.5 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है। इसे इस प्रकार रखा जाता है कि इसकी सबसे बड़ी भुजा 2 सेंटीमीटर रखे एक लंबे ऋजुरेखी धारावाही चालक जिसमें 25 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है कि समांतर है। ठीक है तो लूप के प्रत्येक भुजा पर बल कितना होगा वो हमें निकालना है ए पार्ट में, और बी में निकालना है लूप पर कुल बल हमें निकालना है। ठीक है तो दो पार्ट में दिया हुआ है। तो सबसे पहले जैसा हमें प्रश्न पूछा है उसका हम लोग क्या करते हैं, एक चित्र बनाते हैं। एक हमें आयत दिया गया है, ये मैंने मान लिया एक आयताकार लूप है। ठीक है, इसमें कह रहा है जो सबसे लंबी भुजा है उसके समांतर एक हमारा ऋजुरेखीय तार है। तो सबसे लंबी भुजा है ये है, इसके समांतर कुछ दूरी पर दो सेंटीमीटर की दूरी पर ये मैंने एक ऋजुरेखी धारावाही चालक ले लिया। ठीक है, इसको मान लेते हैं, मैं इसका नाम दे रहा हूं पी क्यू आर एस, ये लूप का। ठीक है, इसमें धारा कितनी हमें दी हुई है, इसमें कह रहा है कि हमें एक एम्पियर की धारा, सॉरी एक दशमलव पाँच एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है। ठीक है, मान लिया हमने दक्षिणावर्त, दाहिनावर्त, दक्षिणावर्त प्रवाहित हो रही है, और इसमें इसका मान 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 ले रहा हूँ एम और एन नाम दे दे रहा हूँ इस धारावाही लूप का। इसमें धारा कह रहा है कि 25 एम्पियर, तो मैं इसको मान ले रहा हूँ आई वन, इसमें मैं मान लेता हूँ आई टू, यहाँ पे लिख देता हूँ आई टू। ठीक है, आई वन हमें कितना दिया है, आई वन का मान हमें दिया हुआ है 25 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, और लूप में आई टू एक दशमलव पाँच एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है। ठीक, इसकी इसकी भुजाएं भी हमें दी हुई हैं। ठीक है, तो मैं इसकी भुजा मान लेता हूँ, ए वाली जो भुजा है वो बड़ी वाली भुजा को मैं ए मान लेता हूँ लंबाई, और छोटी वाली भुजा को बी मान लेता हूँ। ठीक है, ये हमारा बी है यहाँ से यहाँ तक, और ये वाला ए है। ठीक है, ये है ए, ए हमें कितना दिया हुआ है, ए का मान हमें 25 सेंटीमीटर दिया हुआ है, जिसे आप लिख सकते हैं जीरो दशमलव दो पाँच मीटर। ठीक है, और ये दिया है बी हमें कितना दिया हुआ है, बी हमें दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर यानी जीरो दशमलव एक मीटर। ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी डी कितनी हमें, ये डी मान लेता हूँ, डी हमें दिया हुआ है दो सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर की दूरी पे बोला है एक तार है, यानी कि जीरो दशमलव दो जीरो दो मीटर। ठीक है, इतनी चीज़ें हमें दी हुई हैं। ठीक, अब हमसे पूछ रहा है लूप के प्रत्येक भुजा पर कितना बल होगा। ठीक है, इसकी चार भुजाएं हैं, क्योंकि इसमें धारा की वजह से अलग अलग भुजा अलग अलग दिशा में हमारा धारा की दिशाएं हैं, तो अलग अलग हमारा बल आएगा। तो इस प्रकार हम लोग चारों भुजाओं में हमें बल प्राप्त करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग पी क्यू भुजा में देखते हैं। ठीक, तो ए पार्ट को हल करते हैं हम लोग। अब हम देख रहे हैं पी क्यू जो है समांतर है ऋजुरेखी चालक एम एन के। ठीक है, तो हम जानते हैं कि अगर दो समांतर हमारे धारावाही चालक हों तो उसके लिए हमारा सूत्र हमने बल का पढ़ा है, एफ बराबर क्या होता है, एफ बराबर होता है हमारा म्यू ज़ीरो बटा two pi into I one I two L बटा उनके बीच की दूरी, ठीक है, डी इतना हमारा न्यूटन, ये आपका सूत्र होता है, ठीक है, इसे मैं समीकरण एक दे दे रहा हूँ, ठीक है, ये हमारा सूत्र होता है दो ऋजुरेखी चालक समांतर चालकों के बीच का बल, ठीक है। अब हम यहाँ पे यहाँ पे देख रहे हैं कि चूंकि दोनों जो हमारे धाराएं हैं वो समांतर हैं, तो हम जानते हैं अगर किसी चालक में समांतर मतलब एक ही दिशा में धाराएं प्रवाहित हो रही हों तो क्या होता है, उन, उनके बीच में आकर्षण का बल लगता है, ठीक है। तो इनमें बल क्या लगेगा, इन इसका बल जो होगा इसकी तरफ होगा, इसका बल इसकी तरफ होगा। तो ये अगर मैं इसके F1 मान लूँ तो ये हमारा आकर्षण का बल इसमें इस तरफ लगेगा, ठीक है। इसको आप इस प्रकार भी निकाल सकते हैं कि इस धारा के कारण, I one धारा के कारण यहाँ पे आपका देखेंगे तो जो चुंबकीय क्षेत्र आएगा वो अंदर की तरफ आएगा, ठीक है। आप दाहिने हाथ के नियम से लगाएंगे, अंगूठों की इधर करेंगे तो उंगलियां इधर आएंगी, अंदर की तरफ दिखाएंगी, कागज के तल के लंबवत अंदर की तरफ, ठीक है। इसके बाद आप फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम लगाएंगे तो अंगूठे को आप पहली उंगली को अंदर की तरफ करेंगे और बीच वाली उंगली को धारा की दिशा आई टू की तरफ, तो आप अंगूठा आपका इस तरफ दिखाएगा, ठीक है। तो फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से भी आप F1 को निकाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ से मैं लिख देता हूँ F1 को कैसे निकालेंगे, फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से। बट ये चीज़ आपको डायरेक्ट याद रखनी चाहिए कि अगर दो समांतर धाराओं में दो समांतर ऋजुरेखी चालक हैं, उनमें धारा एक ही दिशा में प्रवाहित हो रही है तो उनमें आकर्षण का बल लगता है, और अगर अलग अलग दिशा में विपरीत दिशा में प्रवाहित हो रही हों तो हमारा कौन सा बल लगता है, हमारा प्रतिकर्षण का बल लगता है। तो इनमें ये बल लगेगा आकर्षण का बल, ठीक है। तो F1 अगर हमें ज्ञात करना हो तो F1 का मान क्या हो जाएगा, F1 बराबर हो जाएगा म्यू जीरो बटा two pi into I one I two into L. L का मतलब एल लंबाई क्या होगी इसकी, पी क्यू की लंबाई कितनी है हमारी, ए, ये हो जाएगा ए, ठीक है, बटे में उनके बीच की दूरी हमारा डी से ही हमने लिया है, दोनों तारों के बीच की दूरी। अब यहाँ पे मान रख देंगे तो क्या आ जाएगा, म्यू जीरो बटा टू पाई का मान होता है, चूंकि म्यू जीरो बटा फोर पाई होता है दस की घात माइनस सात न्यूटन पर एम्पियर स्क्वायर। तो यहाँ से एक बटा दो हो जाएगा इसका, ठीक है, तो दो से गुणा हो जाएगा, दो गुणे दस की घात माइनस सात, ठीक है, गुणे I one है हमारा पच्चीस, आई टू है एक दशमलव पाँच, ए की दूरी कितनी है, ए हमारा है जीरो दशमलव दो पाँच बटे डी दूरी है जीरो दशमलव जीरो दो, ठीक है। इसको हल करेंगे तो हमें F1 का बल प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ पे F1 आएगा आपका नौ दशमलव तीन सात पाँच गुणे दस की घात माइनस पाँच न्यूटन, ठीक है। ये हमें प्राप्त हो गया पहला बल, पहली भुजा में बल, ठीक है। चारों भुजाओं में बल हमें निकालना है तो सबसे पहले ये पहली भुजा में बल F1 हमारा ये आ गया है। इसी प्रकार F2 अगर निकालेंगे तो F2 की यहाँ पे अगर P U Q R sorry R S में निकालेंगे तो क्या होगा, आर एस आप देख रहे हैं हमारी ये भी भुजा समांतर है, केवल इसकी दूरी बदल जाएगी और इसकी हम देख रहे हैं विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है। तो विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है तो यहाँ पे बल क्या लगेगा? प्रतिकर्षण का बल लगेगा। ठीक है, जिस प्रकार इसको निकाला है हमने F1 को, उसी प्रकार ये हमारा बल विपरीत दिशा में है, सॉरी धारा विपरीत दिशा में है, तो बल किसका लगेगा? हमारा प्रतिकर्षण, मतलब ये दूर जाएगा उस तार से, तो आपकी दिशा इधर हो जाएगी F2 की। ठीक है, ये प्रतिकर्षण का बल लगेगा, तो इसलिए हम आर एस में बल निकालेंगे, सॉरी आर एस में बल, ठीक है, उसको मैं F2 मान ले रहा हूँ, तो F2 का बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे म्यू जीरो बटा two pi into I one I two into L, लंबाई तो उतनी है, ठीक है, यही होगा, बटे उनके बीच की दूरी अब बदल गई केवल, ठीक है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक P था, D था सॉरी, तो यहाँ से D प्लस इतनी दूरी और B वाली, तो D प्लस B हो जाएगा दूरी, D प्लस B ये पूरी दूरी हो जाएगी। तो यहाँ पे अगर हम मान रख देंगे तो हमें पूरा मिल जाएगा दो गुणे दस की घात माइनस सात, आई वन है पच्चीस, ये है एक दशमलव पाँच, ए है जीरो दशमलव दो पाँच, बटे में डी प्लस बी कितना है, ये हो जाएगा डी प्लस बी, ये दस है बी और डी दो है, दस दो बारह सेंटीमीटर यानी जीरो दशमलव एक दो मीटर। यहाँ से हल करेंगे तो ये हमें जो मान मिलेगा वो मिलेगा एक दशमलव पाँच छः दो पाँच गुणे दस की घात माइनस पाँच न्यूटन। ठीक है, ये आपको मिल जाएगा F2 का मान। ठीक है, दूसरे वाले भुज समांतर भुजा पे बल का मान हमें ये मिल जाएगा, ये आपका दूसरा वाला आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार हम लोग क्या निकालेंगे, अब निकालेंगे हम लोग इन दोनों में क्यू आर और पी एस में, एक पे निकाल लेंगे तो पी एस में भी उतना ही आएगा, केवल दिशा विपरीत रहेगी आप देखेंगे। ठीक है, तो इसी दोनों में मान बराबर रहेंगे, क्योंकि ये जो दूरियां हैं यहाँ से यहाँ तक आप देख रहे हैं, यहाँ से इस तार की इस कोने की दूरी और इस कोने की दूरी बराबर, इसी प्रकार इस कोने की दूरी इस कोने की दूरी बराबर है, मतलब बल दोनों पे बराबर लगेंगे, केवल इनकी दिशाएं विपरीत होगी। चूंकि हम देख रहे हैं यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि हर बिंदु पर अगर हम लोग छोटे सा भाग लें, इतना भाग लिया हमने, तो यहाँ इस भाग की यहाँ तक की दूरी क्या हुआ, अलग है। फिर अगर कोई और भाग लेंगे तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी अलग है, क्योंकि दूरी कंटिन्यूअसली लगातार हम देख रहे हैं बदल रही है। तो मतलब क्या है कि हम डायरेक्ट फॉर्मूला यहाँ पे नहीं लगा सकते इसके लिए। ऐसी जगह पे जहाँ पे दूरियाँ बदल रही हों, यहाँ पे हम डायरेक्ट फॉर्मूला जो हमने अभी लगाया था ये नहीं लगा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सब चीज़ें फिक्स थी। तो यहाँ पे हम क्या लेंगे, एक छोटा सा अवयव लेते हैं, ठीक है, उसके लिए हम लोग क्या निकालेंगे, पहले चुंबकीय क्षेत्र निकालेंगे, फिर इसके बाद बल निकालेंगे, उसके बाद हम लोग उसका समाकलन कर देंगे। कहाँ से कहाँ तक, Q से लेके R तक, मतलब x बराबर अगर लिखेंगे तो x बराबर इस तार से यहाँ तक की दूरी, Q की दूरी कितनी है, D है, तो D से लेके R तक की दूरी कितना, D प्लस बी, तो D से लेके D प्लस बी तक हम लोग इसका अगर समाकलन कर देंगे तो हमें बल प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हम लोग क्यू आर पर बल निकालते हैं, ठीक है। उसका छोटा सा अवयव मैं इसको मान लिया, ये हमने छोटा सा अवयव डी एक्स ले लिया और मैंने मान लिया एम एन वाले चालक से इसकी दूरी कितनी है, एक्स है, एक्स दूरी पर है, और ये इसका अवयव जो है हमारा कितना है, डी एक्स है, सॉरी यहाँ तक, ठीक है, ये आपका एक्स है, ठीक है। तो हम लोग अब निकालते हैं क्यू आर, क्यू आर पर बल, ठीक है? इस पे अवयव पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र क्या होगा? छोटा सा भाग लिया तो इसके लिए हम लोग लिखेंगे डी बी ठीक है? तो डी बी का मान कितना होगा? यहाँ पे हम लोग डी बी निकालेंगे तो डी बी बराबर हम जानते हैं म्यू ज़ीरो बटा टू पाई इंटू आई बटा आर, यानी कि आई वन बटा एक्स हो जाएगा। ठीक है? I one के कारण निकाल रहे हैं ना कि हमारा इस चालक के कारण हमारा इन पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या आ रही है वो हम दाहिने हाथ के नियम से निकालेंगे। ठीक है? तो चुंबकीय क्षेत्र डीबी का मान आ जाएगा और दिशा क्या आएगी, यहाँ पे आप निकालेंगे तो इसकी दिशा हम देख रहे हैं अंदर की तरफ़ आएगी, उंगलियाँ अंदर की तरफ़ घुस रही हैं। ठीक है? अंगूठा अगर इधर करेंगे तो उंगलियाँ, तो I one के कारण हमारा क्यू आर पर ये चुंबकीय क्षेत्र का मान आ गया। ठीक है? इसकी दिशा आ जाएगी कागज़ के तलम के लंबवत अंदर की ओर। ठीक है? अब इसके कारण हम बल निकालेंगे तो चुंबकीय बल क्या होगा, चूँकि हम जानते हैं, आपने पढ़ा है अब बराबर I B L sine theta, ये सूत्र पता है। इसी के आधार पर हम लोग अगर बल निकालें तो डी एफ क्या हो जाएगा, अवयव पर बल हो जाएगा आपका आई टू, क्योंकि हमारा उस अवयव पर क्यू आर में धारा कितनी बार आई, I two into D X, D X वाले भाग लिया है, into D B sine theta. Theta कितना होगा नब्बे, क्योंकि दोनों तार ए एम एन है और ये हमारा क्यू आर है, दोनों क्या है परस्पर लंबवत है, इनके बीच में नब्बे अंश का कोण है, इसलिए थीटा होगा आपका नब्बे डिग्री। ठीक है, तो यहाँ से साइन नब्बे का मान एक होता है, तो यहाँ से आई टू, ये हम लोग डी बी का मान रखेंगे तो हो जाएगा I two D X, D B का मान होगा म्यू जीरो बटा दो पाई I one बटा X into sorry D X तो हमने लिख दिया पहले। ठीक है, तो यहाँ से हम जो नियतांक है उनको बाहर ले लेते हैं। तो ये तो अवयव के कारण आ गया, तो क्यू आर पर बल कितना आ जाएगा, क्यू आर पर कुल बल, कुल बल, ठीक है, इसका मान निकालेंगे तो हो जाएगा एफ, अगर मैं उसको मान लूँ एफ थ्री, ठीक है, तो एफ थ्री मान आ जाएगा आपका डी एफ का इंटीग्रेशन। ठीक है, ये आ जाएगा डी एफ का मान रखिए म्यू जीरो बटा दो pi I one I two बटा x into D x. Integration कहाँ से कहाँ तक करेंगे आप, एक्स बराबर हमारा है कहाँ से, डी से लेके एक्स बराबर बी प्लस डी, मैंने आपको पहले बताया था, क्यू से लेके बिंदु आर तक, ये आपका पूरा इंटीग्रेशन होगा। ठीक है, इसकी दिशा भी अभी दिखाता हूँ किस प्रकार होगी, तो पहले इसका मान निकाल लेते हैं परिमाण, फिर मैं दिशा आपको दिखाता हूँ। यहाँ से म्यू जीरो बटा टू पाई का मान कितना, पहले इसका इंटीग्रेशन कर देते हैं, म्यू जीरो बटा two pi into I one I two में बाहर ले लेता हूँ क्योंकि नियतांक है, और इंटीग्रेशन ऑफ एक बटा एक्स डी एक्स, एक बटा एक्स डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, बी, बी प्लस डी, ये होता है L N X, L log base E X. ठीक है, तो mu zero I one I two बटा टू पाई, ये ब्रैकेट में हो जाएगा आपका लॉग एक्स बी से B plus D L N E को एल एन एक्स को लॉग बेस ई लिखते हैं, ठीक है? तो यहाँ से आपका मान आ जाएगा। हम जानते हैं अब इसका मान रखेंगे log B plus D log B minus D आएगा। तो म्यू ज़ीरो बटा two pi I one I two और आ जाएगा हमारा log E B plus D ठीक है, माइनस लॉग ई बी ठीक है, सॉरी ये डी है, डी से लेके है, ठीक है, यहाँ से डी से लेके बी प्लस डी तक है, ये डी होगा, ठीक है, यहाँ से होगा। अब यहाँ पे आपको एक प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए, लॉग का गुण होता है, हम जानते हैं लॉग एक्स बटा वाई बराबर क्या होता है, log x minus log y, ठीक, तो log x minus log y हो, लॉग एक्स बटा वाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका म्यू ज़ीरो बटा दो पाई I one I to, ये बटा हो जाएगा आपका log base E B plus D बटा डी, ठीक है। अब लॉग बेस ई को हम लोग क्या बदल लेंगे, लॉग बेस टेन में बदल लेंगे, ठीक है। इसको किस प्रकार बदलते हैं, ये डायरेक्ट फार्मूला भी होता है, ठीक है। इसको याद रखना आप लोग कि लॉग बेस ई एक्स अगर निकालना हो तो दो दशमलव तीन ज़ीरो तीन गुणे लॉग बेस टेन एक्स होता है, ठीक है। ये डायरेक्ट यहाँ से फॉर्मूला, इसको आप लोग याद रखना, ये हमारा डायरेक्ट फॉर्मूला होता है। तो यहाँ से दो दशमलव तीन शून्य तीन से हम लोग गुणा कर देंगे इसका, ठीक है। और इसमें क्यों बदल रहे हैं, क्योंकि हम लॉग बेस टेन का निकालना, मान निकालना ज़्यादा आसान होता है, इसलिए इसमें बदल रहे हैं, ठीक है। तो इसका मान अब रखते हैं हम लोग, तो हो जाएगा दो दशमलव तीन शून्य तीन, इसका मान हो जाएगा दो गुणे दस की घात माइनस सात, I one का मान पच्चीस, आई टू का मान दो एक दशमलव पाँच, ठीक है, गुणे में लॉग हो जाएगा बेस टेन, और ये बी प्लस डी कितना है, बारह है, जीरो दशमलव एक दो बटे डी का मान जीरो दशमलव जीरो दो, यानी लॉग बेस टेन छः आ जाएगा। इसको आप हल करेंगे तो ये आपका मान आएगा एफ थ्री का मान एक दशमलव तीन तीन, सॉरी एक दशमलव तीन चार चार, ठीक है, गुणे दस की घात माइनस पाँच न्यूटन, ठीक है, ये आ गया आपका एफ थ्री का मान, ठीक है। और यही मान आपका बराबर होगा एफ फोर के भी बराबर, ठीक है, जैसा मैंने आपको पहले बताया है, यही एफ को फोर के बराबर होगा, केवल परिमाण में दिशा इसकी अलग होगी। यहाँ पे दिखाते हैं हम लोग, ठीक है, तो इसका मान यहाँ पे होगा, एफ थ्री की दिशा इधर होगी और एफ फोर की दिशा आपकी नीचे की तरफ होगी, इसके जस्ट विपरीत दिशा में, ठीक है। दिशा कैसे निकालेंगे, यहाँ पे देखिए हमारा चुंबकीय बल जो है अंदर की तरफ, चुंबकी जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है वो अंदर की तरफ है, ठीक है। तो यहाँ से, क्योंकि यहाँ पे हमारा इसकी वजह से अंदर की तरफ आएगा, अंगूठा जैसे यहाँ पे निकाला था उसे यहाँ पे निकालेगा, ऊपर की तरफ से यहाँ लूप में हमारा चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ आएगा। फिर फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम लगाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे धारा इस दिशा में है, ये वाली धारा हमारी इस दिशा में है, तो आप अगर अपने बीच वाली उंगली को अंदर की तरफ करेंगे और सॉरी पहली उंगली को अंदर की तरफ करिए कागज़ के तल के, और हमारा बीच वाली उंगली को इस दिशा में करेंगे तो अंगूठा आपका ऊपर की तरफ दिखाएगा। फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से एफ थ्री की दिशा ऊपर की तरफ आएगी, इसी प्रकार एफ फोर की दिशा नीचे की तरफ आएगी, ठीक है। इनकी दिशा विपरीत होगी केवल मा, लेकिन मान हमारे दोनों के बराबर होंगे। तो ये आपका लास्ट वाला आंसर आ जाएगा। तो ये हमारे आ गए चारों भुजाओं पर बल, ठीक है। इसके बाद हमारा बी में क्या पूछ रहा है, बी वाले पार्ट को देखते हैं। बी में कह रहा है लूप पर कुल बल कितना होगा वो हमें निकालना है। तो लूप पर कुल बल क्या होगा, हम अगर अलग अलग बल देखें हमारा पूरा लूप पर, तो F1 F2 विपरीत दिशाओं में है, तो इनका परिणामी बल निकालेगा तो F1 बड़ा है F2 से, तो किस दिशा में आएगा, जिस दिशा में F1 है। और हम देख रहे हैं F3 और F4 बराबर हैं और दोनों की दिशाएं विपरीत हैं, तो ये दोनों आपस में एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। तो हमारा जो कुल बल आएगा लूप पे वो क्या होगा, किस दिशा में होगा, अगर हम देखें तो हमारा कुल बल आएगा वो आएगा F1, अगर निकालें एफ टी निकालें तो होगा F one minus F two, ठीक है। ये मान आएगा आपका सात दशमलव एक आठ, सात दशमलव आठ एक दो पाँच गुणे दस की घात माइनस पाँच न्यूटन, ठीक है। इन दोनों का और इन दोनों का परिमाण ये आएगा, ठीक है। और इसकी दिशा क्या होगी, F1 की दिशा में होगी, ठीक है। मतलब हमारा, क्योंकि हमें पता है चूंकि F1 बड़ा है F2 से, इसलिए इसकी दिशा जो है F1 की तरफ होगी, मतलब F1 इस दिशा में है तो F1 की दिशा में ये FT की हमारी दिशा आ जाएगी लूप पर, ठीक है। इसकी दिशा हमारी इस दिशा में आ जाएगी। और F3 F4 बराबर है आपस में, तो ये दोनों क्या होंगे, एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, ये इसको कैंसिल कर देगा, दोनों बराबर तथा विपरीत हैं, ठीक है। तो इनका परिणामी इस दिशा में हमारा FT आ जाएगा, ठीक है। उसका मान होगा ये हमारा न्यूटन, ठीक है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।